इस HIIT workout के अंदर हम लोग 30 seconds का work in travel होगा और 10 seconds का rest in travel होगा और total cool में लागे हो जाएंगे 10 round हम आपको recommend करते हैं अगर पहले circuit के बाद आप में कुछ सांस बचे तो at least do two circuits इस इंट्रो के बाद 3-4 minute का warm up है अगर आप direct workout पर जाना चाते हैं और follow along करना चाते हैं तो इस time stamp के उपर चले जाएं As a warm up आप करेंगे 2 minute के लिए jump rope, jump rope इसले के थोड़ा सा आपका heart elevate हो जाए, थोड़े से muscles lose हो जाएं ताके आप एक अच्छा workout कर सके और जिन लोगे पास jump rope नहीं है, फिकर की कोई बात नहीं है, वो खाली हातों से jump rope करेंगे Jump rope के फोरण बाद आप करेंगे 2 minute का dynamic warm up, क्योंकि इसके अंदर हम काफी explosive kick boxing की moves कर रहे हैं, तो proper joints का warm up होना काफी जरूरी है, तो kindly follow along हमारे coach सिकंदर साहब झाल मुर्म काफी दाऊग, झाल मुर्स्सका रहें। झाल मुर्म काफी जरूरी है झाल झाल अगर आप इस वाम अप को अभी तक फॉलो कर रहे हैं तो हलका हलका आपको पसीना आ चुका होगा आपके जॉइंट्स काफी लूज हो चुके होंगे और अगर आप ये वीडियो एंजॉई कर रहे हैं तो प्लीज हिट लाइक बड़िए झाल झाल ये बॉण करते हैं Jr जबसे पहले है बैशिक जैब जैय कम्भो आपने सउगंदर को खौर से देखना है उसका फुत वह ओ को कोशिश करनी है اور इसको जिदना př्सक्ते आ मैं उतना करें जितना ज्यादा एक्स्प्लोसिफ करेंगे उतनी स्यादा केलरीज बन होंगे हमाई दूसरी एक्सराइज है पुषप अड हैंड अप यह आपकी चेस्ट को अंगेज करेंगी और प्लस यह आपके कौर को काफी ज्यादा अंगेज करेंगी अगर आप पूशप नहीं कर सकते तो सिरफ और सिरफ हैंड अप करें और अपने को सखत रखें तूरिंग दे मुवमेंट हमारा दूसरों कॉम्बो होगा जैब और क्रॉस सबसे बेसिक बॉक्सिंग का कॉम्बिनेशन है सिकंदर के फुटवर्क पे आपने काफी गोर करना है और इसी को रैप्लिकेट करने कोशिश करनी है क्रॉस के अंदर ज्यादा फुटवर्क की गेम है इस नेक्स एक्सरसाइज है वो है प्रिजनर्स चॉट्स प्रिजनर्स स्कॉट्स एक भी थरीन एक्सरसाइज है लुट्स एपट लॉस के लिए और अगर आप चाहते हैं जोन करना अपने हिप्स अंठाइज दिस इस द्धलाइज सबध्स अदध्स अद्स अबर अद्स अड़ अद्स अद्स अब बारी याई थर्टी सेकंड के लिए जाब क्रॉस नी का कॉम्बो वन अफ तर बेसिक कॉम्बो ऑफ एक बॉक्सिंग और मेरे खाल से अधर अधर हर पंदे को यह आना चाहिए अधर आगी बारी थर्टी सेकंड बर्पीज की अगर आप फैट लॉस करना चाह रहे हैं और किसी वर्काट में बर्पीज ना हो यह हो नहीं सकता अधर अधर सबस्दा आपके मुसल्स को इंगेज करती है इन वर्काट वो है बर्पीज नापके मुझे लॉस्दा अधर आपके मुझे बर्काट अधर अधर नापके मुझे वर्काट वो है आपके मुझे प्युदाए नेक्स्ट मारा कॉम्बिनेशन है जैब एंड फ्रंट किक सिकंदर की फिटनेस को देखते हुए लग रहा है कि यह काफी आसान है लेकिन बिलीव मी अगर आप यह वाला वरकाउट सही इंटेंसिटी के साथ करेंगे तो ठीक ठाक पसीना आएगा अब बारी आ चुकी है 30 सेकंड्स आफ माउंटें क्लाइमर माउंटें क्लाइमर आपके कोर को काफी जादा इंगेज करेगा और आपके जोर एब्स हैं खास सुर्पे और अबलीक्स इनको काफी हद तक ट्रेन करेगा जाद आफ करेगा लास्ट नमारा बॉक्सिंग कॉम्बो है जैब, क्रॉस, हुक आपने सिकंदर की फुटवर्क को काफी हद तक फालो करने कोशिश करनी है अगर आप ये वाला कॉम्बो सीख लेते हैं तो सेल्फ डिफेंस के अंदर ये काफी हद तक आपकी मदद कर सकता है इस वरक आउट की लास्ट एक्सराइज है 30 सेगिंड्स हैं प्लैंक क्लाइमर्स के ये प्लैंक का कहा लेंके दादा अबू है ये आपके कोर को काफी ज्यादा इंगेज करेगा और अगर आप इसको प्रॉपर फॉर्म के साथ करेंगे तो यू विल तुमारो उमीद करता हूँ आपको ये वरक आउट अच्छा लगा होगा अगर आप इसको प्रॉपर फैट लॉस का वरक आउट बिनाना चाहते हैं तो इस इसी सर्कुट को दो या तीन दफार रपीट करें और रही बात अगर आप इसलामबाद में MMA और किक बॉक्सिंग को सही मानों में हार्ड को स्टाइल में सीखना चाहते हैं तो सिकंदर का इन्फो इसक्रिप्शन के अंदर आपको मिलेगा प्लीज कॉंटक्ट हिम